Hello everyone, good morning, welcome back to my another blog. आप सभी को मेरे आज के डेली रूटीन ब्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। तो गाइज आज मम्मी ने सुबह सुबह उठा दिया था चार ही बजे और आप सोच रहे होंगे कि मॉर्निंग वॉक के लिए, लेकिन मॉर्निंग वॉक के लिए नहीं, आज भाई जा रहा है एग्जाम देने के डिब्रूगढ़ और उसका एग्जाम है नौ बजे से, तो इसीलिए हमें सुबह सुबह उसको बस स्टॉप तक छोड़ देना पड़ेगा, इसीलिए मम्मी ने सुबह सुबह ही उठा दिया था। उसके बाद ब्रश किया, उसके बाद फिर सुबह सुबह मैं पीती हूँ गर्म पानी, आप सबको पता है और मैं हमेशा ही बोलती हूँ आप लोग भी जरूर पीजिएगा ताकि आप लोग का भी दिन भर हाइड्रेट हो रहे, उसके बाद पानी की कमी ना हो। उसके बाद फिर मैं तैयार भी हो गई हूँ। तैयार तो क्या होना है गाइस, सीधा सुबह सुबह तो नहाऊंगी नहीं, बस मैंने कपड़ा चेंज कर लिया। उसके बाद अभी जाऊंगी मैं बस स्टॉप तक, क्योंकि भाई को छोड़ भी देना है, तो मैंने सोचा जाने से पहले अपना बिस्तर भी ठीक कर लेती हूँ, क्योंकि पता नहीं कब आऊंगी, देर हो जाएगा इसीलिए। उसके बाद फिर मम्मी ने यहाँ पे रोटी बना दिया था, क्योंकि खाली पेट नहीं भेजती, अभी उसका एग्जाम है, एग्जाम में मन नहीं रहेगा अगर पेट खाली हो तो। फिर चाचा का लड़का भी जा रहा है, वो बालों में तेल लगा रहा है, ऑयल। उसके बाद वो भी जाएगा, उसका भी एग्जाम है, दोनों ही एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ स्कूटी लेने के लिए, स्कूटी लेने के लिए नहीं, स्कूटी लेके आ रहा है भाई, तो अभी मैं यहाँ पे रास्ते पे आ गई हूँ, तो अभी उसको लेके जाऊंगी मैं बस स्टॉप तक। तो फिर उसने बोला कि मैं ही ड्राइव कर लेती हूँ, मतलब मैं ही चला लेता हूँ स्कूटी। तो बस अभी जा रहे, पता नहीं अभी इसका एग्जाम क्या होगा, ये तो बहुत ही सीरियस हो गया है। मैं इसको फोटो किस मतलब फोटो क्लिक करने के लिए, देखने के लिए बोली हूँ तो इतना सीरियस हो गया है। तो मैं बहुत इसको बोली थी कि मत सीरियस होना, अच्छे से देना, हड़बड़ाना मत, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाता है ना, इसीलिए बहुत ही मतलब ऐसा हो जाता है कि इसको क्या करूँ क्या नहीं करूँ। तो मैं इसको बोली थी कि ध्यान से देना, कुछ नहीं होगा, ठीक होगा। तो फिर आगे आगे भाई जा रहा है, चाचा का लड़का, चाचा छोड़ने के लिए आए थे उसको, तो फिर मैं पीछे पीछे मैं और भाई, उसके बाद बस पहुंच चुके हैं बस स्टॉप तक। लेकिन सुबह सुबह बस भी मिलना चाहिए और नौ बजे से एग्जाम है, डिब्रूगढ़ में है, तो थोड़ा सा जल्दी जाना पड़ेगा और एक का यूनिवर्सिटी में, दूसरा का दूसरे जगह पे, मतलब दोनों का अलग अलग जगह पे है ना, इसीलिए फिर यहाँ पे हम लोग वेट कर रहे थे कि कब तक बस आएगा, बस आएगा। तो फाइनली बस तो आ ही चुका है। तो अभी इन लोग को करते बाय बाय। और अभी भी इसको हम बहुत समझा रही थी कि हड़बड़ाना मत, टेंशन मत लेना, बस काम रहना, अच्छे से देना, जो भी होगा अच्छा ही होगा, बस मैं इतना ही बोली थी। फिर वो लोग चले गए हैं और फिर मैं आ गई हूँ घर, क्योंकि अभी सुबह सुबह गई थी तो सुबह सुबह घर में कितना काम होता है, सब कुछ मैं छोड़ के गई थी, तो आके फिर वो सब भी तो करना है। तो आज मौसम अभी इतना खराब हो चुका है ना, देखिए पूरा बारिश होने ही वाली है। और उसके बाद मैंने सोचा बारिश होने से पहले मैं जाती हूँ क्या लेने के लिए चाय पत्ती बगान में, आप सबको पता है सुपारी। तो यहाँ पे भाभी लोग आ, मतलब काम कर रहे थे, जो मिर्ची है वो तोड़ रहे थे। सुबह सुबह मिर्ची तोड़ना बहुत ही मतलब अच्छा होता है, क्योंकि ना धूप नहीं होता, गर्मी नहीं होती, इसीलिए। और बारिश होने वाली है तो यहाँ पे जल्दी जल्दी तोड़ा जा रहा है, क्योंकि आज संडे है, संडे पे मार्केट लेके जाएंगे इसीलिए। तो फिर यहाँ पे बस सब्जी खेती है, आप सबको तो मैंने पहले भी दिखाया था। तो मैं आ गई हूँ चाय पत्ती के बगान में, क्योंकि मैं लूंगी यहाँ से सुपारी। और कल तो मैंने बहुत सारा मिला था, आप सबको दिखाया था, तो आज तो ज्यादा नहीं है, बस कम ही है, लेकिन मुझे लग रहा है थैली ज्यादा ले, बड़ा लेके आई हूँ शायद इसीलिए।
तो फिर चली गई हूँ घर घर जाते ही बाहर देखा इतना बारिश होने वाला है तो मैंने सोचा पहले ही मैं यहाँ पे झाड़ू लगा दूँगी, क्योंकि बारिश होने से पहले झाड़ू लगा दूँगी तो आसानी होगी। तो देखिए बारिश के वजह से अभी फूल पौधे भी ना कितने अच्छे से मतलब फूल फूले हुए हैं, खिले हुए बहुत ही अच्छा होता है। धूप में ना ये लोग मुरझा जाते हैं, क्योंकि ना हम लोग के आगे तरफ़ ना धूप बहुत कड़क पड़ता है, इसीलिए सुबह से लेकर शाम तक पड़ता है ना, इसीलिए वो मुरझा भी जाते हैं और मर भी जाते हैं। तो यहाँ पे मैं चली झाड़ू लगाने, क्योंकि बारिश ऐसा होने वाला है, ऐसा बादल हुआ है और हवा ऐसी तेज चल रही ना तो मैं सोच रही थी बस ये झाड़ू लगा लूँ, उसके बाद बारिश आ जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि साफ़ सुथरा तो रहेगा, है ना। उसके बाद बस मैं झाड़ू लगा रही हूँ और मम्मी तो मिर्ची तोड़े, फिर मम्मी कब आएँगे पता नहीं तो सब कुछ काम मुझे ही करना पड़ेगा, बस मम्मी पूजा करेंगे और ब्रेकफास्ट बनाएँगी। तो इसीलिए मैंने जल्दी जल्दी यहाँ पे झाड़ू भी लगा दिया है और मुझे ये भी टेंशन हो रहा था कि भाई का उधर कैसा बारिश हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, फिर उसने छाता भी लेके नहीं गया था तो यहाँ पे मैं अंदर भी झाड़ू लगाने लग गई घर के अंदर मतलब बाहर तो लगा ही दिया, जैसे ही मैंने बाहर झाड़ू लगाया ना वैसे ही बारिश आ गई। देखिए, ये बारिश ना अभी छोड़ ही नहीं रहा है और हमेशा ही मम्मी जब पूजा करने के लिए आते हैं ना तब भी ये बारिश होता है। तो आज मम्मी बोले थे शांति से मुझे पूजा करना, करने भी नहीं देता। तो यहाँ पे मम्मी ने चाय बना लिया था, चाय पिया, उसके बाद कुछ कपड़े थे। तो यहाँ पे मैं कपड़े फोल्ड करते करते वीडियो बना रही थी और मैं मुझे मम्मी पे इतना गुस्सा आ रहा था ना आज, क्योंकि देखिए देखिए, अभी आप सबको दिखाई देगा, ये मैं वीडियो बना रही थी ना तो मैं साड़ी फोल्ड करी तो मम्मी ऐसे फटाक से आगे से पार हो रही है तो मैं फिर से बोला मैंने मम्मी को वीडियो बना रही हूँ, फिर से पार हो रही है, मुझे इतनी गुस्सा आ रहा था, लेकिन क्या करे मम्मी है, मम्मी पे क्या ही गुस्सा करो, बेचारी नहीं जानती है ना, इसीलिए। तो यहाँ पे मम्मी से बातें कर करके मैं कपड़े वगैरह फोल्ड कर रही हूँ, क्योंकि हम लोग का रात का कपड़ा इतना हो जाता है ना, कल का मतलब, उसके बाद फिर नहा धोकर आ गई हूँ और यहाँ पे मैं सीरम लगा रही हूँ। तो आप लोग बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैं अभी टोनर क्यों नहीं लगाती है ना, क्योंकि ना गाइस मेरा टोनर खत्म हो गया है, मैंने नायका से आ, मतलब ऑनलाइन किया है, ऑर्डर तो किया है, लेकिन अभी तक मुझे रिसीव नहीं हुआ है, जब होगा उसके बाद मैं लगा लूंगी। उसके बाद फिर यहाँ पे आज बाल धोई थी मैंने, क्योंकि मैंने दो दिन पहले से ही बालों में ऑयल लगाया था, लेकिन मुझे दो दिन से बाल धोया ही नहीं था। तो फिर यहाँ पे मैंने बाल भी धो लिया, उसके बाद बस अपना जो डेली रूटीन है, बस सिंदूर लगाया, उसके बाद बिंदी लगाया, उसके बाद फिर लगाया मैंने लिपस्टिक। और किसी ने मुझे बोला था आप इतना लंबा सिंदूर क्यों लगाते हो, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है। उसके बाद फिर यहाँ पे मम्मी ने रोटी बनाया, आज हम रोटी नहीं खाने वाले थे, लेकिन भाई के लिए सुबह बना दिया था ना, तो डो रह गया था, तो फिर वो डो क्यों रखना, खा ही लेते हैं। तो यहाँ पे मम्मी ने घी डालकर बनाया है आज, उसके बाद आलू का चोखा बनाया था, तो आम का अचार, बस मस्त, और तो कुछ भी नहीं चाहिए गाइस मुझे तो ये आम का अचार के साथ ही रोटी पसंद है, तो आलू का चोखा भी बना दिया है। फिर ब्रेकफास्ट करने के बाद हम हम लोगों ने सोचा चलो चाची के घर घूम के आते हैं, मतलब जाके आते, घर में बैठ बैठ कर बोर भी हो रहे थे, बारिश भी हो रहा था, तो बस जाके आ रहे तो पीछे पीछे चाचा भी आ रहे आ रहे। उसके बाद फिर हम लोग चाची के घर पहुँच चुके हैं और चाचा चाची कहीं जाने के लिए निकल रहे थे। हम लोग को पता नहीं चला। हम लोग ने सोचा थोड़ी देर गप्पे उप्पे मार के आ जाएँगे, बातें सातें करके आ जाएँगे ताकि टाइम भी पार हो। उसके बाद फिर यहाँ पे थोड़ी देर बातें की, लेकिन ये लोग चाचा चाची जाने के लिए निकल गए थे और सबको आज टेंशन हो रहा है कि भाइयों का मतलब एग्ज़ाम कैसा होगा। लेकिन घर में अगर किस कोई एग्ज़ाम देने जाए ना तो घर के सारे लोग ही टेंस हो जाते हैं कि एग्ज़ाम कैसा होगा। उसके बाद फिर यहाँ पे चाची के घर से आई, यहाँ पे ये मुझे बुला रहा था, बुआ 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 बोल के। तो मैंने सोचा चलो इन लोग के साथ थोड़ी सी मस्ती करके आते हैं, क्योंकि ये लोग मतलब ये लोग घर में होते हैं ना तो टाइम कैसे पार हो जाता है पता ही नहीं चलता। और इसके हाथों में खरोज लग गया था गाइस, इतनी सी खरोज नहीं है है भी नहीं है, दिखाई भी नहीं देता। और वो ऐसे कर रही थी, पता नहीं मुझे कितना बड़ा कुछ हो गया, हॉस्पिटल लेके जाओ, हॉस्पिटल लेके जाओ। इतने छोटे छोटे बच्चे भी कैसे मतलब जान लेते हैं गाइस कि थोड़ा सा कुछ होने से हॉस्पिटल जाना है। आजकल के बच्चे इतना स्मार्ट हो जाते हैं ना, बच्चे इतने छोटे से स्मार्ट हो जाते हैं कि बड़े, बड़ों को तो मतलब फेल ही कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये इतना शरारत कर रहे हैं यहाँ पे मैं थोड़ी देर बैठ के, और उसका मुँह देखिए देखिए, बस ऐसा ही करना है, उसको दिखाना है, बस मुझे ये हो गया, ये हो गया, तो थोड़ा सा खरोच आ गया, मतलब वो जो चेयर है, चेयर से गिर गई थी। तो यहाँ पे मैं फोटो खींचने के लिए बुला रही थी, क्लिक करने के लिए, और ये देखिए इसका पोज, ये मतलब फोटो बस फोन दिखाओ ना तो चुपचाप बैठ जाता है, बस फोन देखना है, वीडियो करना है, फोटो क्लिक करना है। उसके बाद घर आके मैंने देखा मम्मी खाना बना रहे थे, मतलब आज बना रहे लौकी आलू सब्जी चावल, उसके बाद और कुछ कुछ है पता नहीं, मैं आप सबको बाद में दिखा लूँगी। और आप लोग सोचे होंगे आज तो संडे, संडे में हमेशा हम लोग फिश वगैरह खाते हैं, आज क्यों नहीं खाए, क्योंकि बारिश है गाइस, आज हम मार्केट नहीं गए, पता नहीं अभी शाम में जा भी सकते हैं। तो ये पता नहीं क्या बोलते हैं हिंदी में, मुझे पता नहीं, आसामीज में तो हम लोग सेटेका बोलते हैं, वो भी मम्मी बनाएंगे। उसके बाद देखिए ये आलू के साथ फ्राई किया है, चावल है, मटर आलू और लौकी की सब्जी। उसके बाद मैंने ऑमलेट बना लिया था और आम की चटनी। आहा, मजा ही आ गया आज लंच करके। उसके बाद फिर आप सबको पता है लंच करने के बाद हम लोग थोड़ी सी आराम करते हैं, सो जाते हैं दिन में। तो थोड़ी देर में एक घंटे तो सो ही ली, सो ही लिया मैंने एक घंटे तक। उसके बाद फिर आ, सोने के बाद एक घंटे के बाद ही मैं उठी हूँ शायद, क्योंकि मैं दो बजे सोई थी, तो थ्री थ्री फिफ्टीन हो गया था मैं उठी। उसके बाद बाहर मैंने थोड़ा सा देखा तो थोड़ा सा धूप निकल गया था, तो मैंने सोचा आहा कल तो हम लोग का शायद धूप ही निकलेगा, पता नहीं अभी शाम में तो बहुत अच्छा था धूप निकल गया था। तो बाहर जाके देखा मैंने अच्छे से धूप निकला हुआ है। मैंने सोचा कल से अगर धूप निकल जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। तो फिर यहाँ पे आ, अभी धूप निकल गया है तो मैंने सोचा झाड़ू भी लगा देती हूँ, क्योंकि जब सुबह तो झाड़ू लगाया था लेकिन सारा जितना भी आ, मतलब हवा चल रहा था ना, तो तुलसी के पत्ते वगैरह सारा गिर चुके थे, इतना गंदा हो चुका था। तो मुझे ना मतलब थोड़ा सा गंदगी भी ऐसा लगता है कि मैं साफ कर दूँ, साफ कर दूँ, मतलब मतलब साफ़ सुथरा ही रखना पसंद है बस। तो उसके बाद यहाँ पे देखा तो फिर से मिर्ची तोड़ा जा रहा है। तो मैंने बोला, आज तो संडे था तो मिर्ची सुबह दे दिया था। अभी किस लिए? तो फिर बोला कि किसी ने बोला है बीस के जी मतलब किलो, बीस किलो मिर्ची देने के लिए। तो फिर यहाँ तोड़ने लगे। तो मैंने भी थोड़ा थोड़ा हेल्प कर दिया अभी, है ना? इतना सारा मिर्ची हुआ है तो तोड़ना तो पड़ेगा उसके बाद फिर शाम में मैं इवनिंग वॉक पे गई और ये शाम का व्यू, ओए होए, क्या मज़ा आ रहा था गाइस। अभी आप लोगों को वीडियो में आ रहा नहीं आ रहा मुझे पता नहीं, लेकिन जो सनसेट का टाइम था ना, ये वक्त बहुत ही अच्छा था, क्योंकि बारिश की वजह से बहुत दिनों के बाद ऐसे धूप निकला था ना, बहुत अच्छा लग रहा था। तो हाथ में खीरा लेके मैं इवनिंग वॉक करी थी, क्योंकि मुझे खीरा खाना बहुत पसंद है और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है गाइस, और पानी की कमी तो होने नहीं देता। तो बस मुझे चाची के घर में लोकल खीरा था और इतना मीठा मीठा ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे खीरा खा खा के मैंने इवनिंग वॉक कर लिया। उसके बाद बस मैं तैयार होकर चली गई हूँ भाई को लेने के लिए, क्योंकि भाई एग्ज़ाम देने के लिए गया था, आप सबको पता है, अभी वापस आ गया है। तो बस बाज़ार से मतलब जहाँ से मैंने बस स्टॉप से उसको भेजा था वहीं से भी लेके आऊँगी। तो इसीलिए स्कूटी तो चाचा के घर रहता है, आप सबको पता है। तो आ गई हूँ मैं और ये भी आ गया है। तो मैं इसे पूछ रही थी कि कैसा हुआ कैसा हुआ, और ये बोला था घर तो पहुँचने दे। तो उसके बाद यहाँ से मैं थोड़ा सा फ्रूट ले लिया है, मैंने सोचा प्लाम भी ले लूँगी, लेकिन प्लाम थोड़ा सा कड़वा कड़वा था इसीलिए मैंने नहीं लिया। तो यहाँ पे मैं जो मैंगो है वो मैंने दो के जी मैंगो ले लिया, पैसे भी दे दिया। उसके बाद फिर मैं आलू लेने गई। जब मैं मार्केट आती हूँ ना, घर से मम्मी कुछ नहीं बोलते, बस पैसा लेके भेजते कि अगर कुछ चाहिए तो फ़ोन करूँगी। और जब मैं मार्केट आ जाती हूँ तो ये लाना, वो लाना, ऐसा लाना, वैसा लाना, ऐसे करना, वैसा करना, इतना गुस्सा आ जाता है ना। तो यहाँ से मैं फिर आलू और लहसुन लेके गई। उसके बाद फिर बस हम लोग चले घर की ओर। शाम भी हो गई थी, मतलब रात ही होने वाली थी और मुझे लग रहा था कि मैं कब घर जाऊँ, उसके बाद एडिट करूँ, क्योंकि हमेशा आजकल लेट हो रहा है मेरे व्लॉग देने के लिए। आप लोग प्लीज़ एडजस्ट कर लेना। उसके बाद फिर हम लोग आ पहुँचे हैं घर। घर पहुँचते ही सीधा भाई बैठ गया है, जो क्वेश्चन का आंसर होता है ना वो मतलब फ़ोन में देखकर सॉल्व करा है, मैं कितना मुझे मिलेगा। उसके बाद मैं मार्केट से टमाटर ले, आलू लहसुन लेके आए। उसके बाद देखिए फाइव रुपीज़ खुला नहीं था, एक सौ दे दिया। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंगो दे दिया है, मैंगो दे दिया नहीं, खरीद के लेके आई हूँ मैं दो किलो। तो फिर यहाँ पे मम्मी ने चाय बना लिया, चाय पी रही हूँ, आप सबको पता ही है शाम को हम चाय पीते हैं। तो यहाँ पे भाई कर रहा था कैलकुलेट, मतलब जब आंसर निकल जाता है सात बजे ना, जो exam देकर आया उसका आंसर शीट निकल जाता है, रिजल्ट नहीं, आंसर शीट निकल, रिजल्ट तो नहीं, आंसर शीट निकल जाता है। तो ये कैलकुलेट कर रहा था कि मुझे कितना मिलेगा कितना नहीं मिलेगा। तो बस हम लोग चाय पी रहे और वो कैलकुलेट कर रहा था और हम लोग बोल रहे थे कि पास तो हो जाएगा ना, पास तो हो जाएगा ना, चलो देख लेते हैं, जब रिजल्ट देगा तब पता चल ही जाएगा गाइस। आज का जो भी था डेली रूटीन, डेली व्लॉग जो भी है दिन का, सब कुछ मैंने आप सबको दिखा दिया। और शाम को गई थी मैं भाई को लेने के लिए और उसका आज exam था, मैंने बताया था। तो अभी exam का रिजल्ट तो अभी नहीं है क्योंकि आज ही तो देखे आया है, जब रिजल्ट आएगा तब तो मैं आप सबको बता दूंगी। लेकिन उसका थोड़ा सा एक है कि मतलब इंसान को जब खुद एग्ज़ाम दे के आओ तो ऐसा लगता है ना कि मैं पास हो जाऊँगा fail हो जाऊँगा। तो उसको ये है कि चलो ठीक ठाक ही हुआ है, पास तो हो जाना चाहिए। तो देखते हैं रिज़ल्ट में क्या आता है तो जो भी आता है मैं आप सबको तो बताऊँगी। और आज का दिन का बस यही था, बोरिंग सा ही था, बारिश हो गया था, फिर शाम में थोड़ा सा ठीक भी हो गया था। तो बस एक बात बताना है गाइस, मुझे अभी ऐसा हो रहा है ना कि मतलब मेरे सब्सक्राइबर जो है वो बहुत जल्दी जल्दी बढ़ रहे हैं। मतलब अभी तो थ्री पॉइंट टू के हो गया है, लेकिन जो व्यूज़ है वो नहीं आ रहा है। मतलब मैं समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब खुद ब खुद ही सब्सक्राइब हो रहा है या आ, लोग जानबूझ के सब्सक्राइब कर रहे और ब्लॉग नहीं देख रहे, पता नहीं। अभी तो मुझे मतलब ऐसा फील हो रहा है कि मैं इतना कोशिश कर रही हूँ लेकिन व्यूज़ ही नहीं आ रहा है, व्यूज़ ही नहीं आ रहा है। मतलब थ्री के सब्सक्राइबर में तो टू के टू पॉइंट फाइव टू के इतना तो व्यूज़ आना चाहिए गाइस, लेकिन व्यूज़ ही नहीं आ रहा है। मुझे अभी इतना मतलब परेशान हो चुकी हूँ मैं, ब्लॉग जब भी देखती हूँ मुझे बहुत परेशानी होती है। तो पता नहीं अभी मन में ऐसा लग रहा है कि अभी छोड़ दूँ छोड़ दूँ छोड़ दूँ, लेकिन फिर ऐसा भी मेरे हस्बैंड बोलते हैं कि नहीं बस कोशिश करना है, कोशिश करना है। तो देखते हैं, लेकिन मैं आप सबको प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, आप लोग अगर सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ ब्लॉग देखिएगा, अगर कुछ पसंद ना आए तो कॉमेंट करके बताइएगा, मैं वो सुधार लूंगी। तो चलिए आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबको अच्छा लगा होगा और मेरे ब्लॉग एंड तक देखने के लिए thank you so much guys. अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ। Bye bye, good night, bye.